एक गाउं के बाहर छूटा सा शिव मंदिर था जिसमें एक वृद्ध पुजारी रहते थे एक दिन एक गरीब मा अपने नन्ने से बालक को मंदिर के द्वार पर छोड़ कर चली गई बहुत खोजने पर भी पुजारी जी को बालक के परिवार का कुछ भी पता न चला जब गाउं का कोई भी व्यक्ति उस बालक का लालन पालन करने को तयार न हुआ तो पुजारी जी ने भगवान शिव की इच्छा समझ कर उसे अपने पास रख लिया और उसका नाम भूला रख दिया गाउं के शर्धालू भवतों से जो कुछ प्राप्त होता उसी से भगवान शिव का पुजारी जी का और बालक भूला का किसी तरह गुजारत चल जाता था यदि किसी दिन कम भी पढ़ता तो पुजारी जी बालक और भगवान को भोग लगा कर स्वेम गंगा जल पी कर रह जाते धीरे धीरे भूला बड़ा होने लगा और अब वह पुजारी जी के कामों में हाथ बटाने लगा था वृद्ध पुजारी जी के ठके हारे हातों को कुछ आराम मिलने लगा इसलिए उन्होंने भूला को मंदिर की सफाई भगवान शिव की पूजा उनको भोग लगाने और उनकी आर्दी करने की सारी विधी अच्छी प्रकार समझा दी थी अवे स्वेम भगवान शिव के नाम जब और संकीरतन में समय व्यतीत करने लगे एक दिन भगवान शिव के मंगलकारी नाम शिव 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 का जाब करते हुए ही उनके प्राण छूट गए अब बालक भूला का इस संसार में भगवान शिव के सिवा और कोई सहारा न रहा उसने पुजारी जी की ये तीन बातें कभी नहीं भूली भगवान भूले शंकर शिव शंकर को ताजी गर्म रसोई का ही भोग लगाना दूसरी भगवान को भोग लगाए बिना स्वेम कुछ भी नहीं खाना और भगवान शिव पर विश्वाश रख कर कभी भी किसी भी वस्तो का संग्रह न करना बासी भोजन का भी नहीं यदि गोई भग पहले से बना भोजन या मिठाई मंदिर में दे जाता तो बालक भूला उसे गरीबों में बाट देता वह ताजी रसोई बना कर ही भगवान का भोग लगाता था उसके बाद ही स्वेम प्रेशाद ग्रहन करता और यदि बचता तो उसे बाट देता यदि रसोई बनाने की सामगरी नहीं होती तो भूले बाबा और भूला दोनों गंगा जल पीकर ही रह जाते थे एक बार बरसाद का मौसम आया और तीन चार दिन तक मुसलाधार वर्षा होने से मंदिर में एक भी भक्त नहीं जांका भूला अपने भूले बाबा को गंगा जल का ही भोग लगाता और उसे ही स्वयम भी पीकर रह जाता भूले बाबा बालक की भक्ती और सहन शक्ती की परिक्षा लेते रहे किन्तु आखिर में अपने भक्त बालक को भूख से तड़कते देख उनसे रहा न गया वे सेठ के नोकर का रूप धरकर हाथ में भूजन सामगरी की पोटली बालक को देते हुए बुले सेठ चीने यह सीधा अर्थात कच्चा राशन भेजा है इससे रसोई बनाओ भोग लगाओ और स्वयम भी पसाद पाओ मैं कल फिर आऊंगा भोला भगत ने आशिरवात देकर उसे विदा किया और गीली सूखी लकडियों के दुए में गरम रसोई बनाई और रसोई बनाकर भोले बाबा को भोग लगाया पूरे बरसाद के मौसम में भोले बाबा नोकर के वेश में आते और भोला भगत को सीधा देते रहे और स्वेम भी गरमा गरम रसोई का भोग पाते रहे एक दिन भोला भगत ने सोचा कि सेट जी को राशन भेशते हुए चार महीने हो गए हैं किन्तु वे स्वेम कभी मंदिर में भोले बाबा का प्रसाद ग्रहन करने और उनके दर्शन करने के लिए नहीं आए अगले दिन जब बोले बाबा नौकर के वेश में राशन की पोटली देने आए तो भोला भगत उनसे बोला भाई तुम्हारे इतनी धर्मात्मा सेट जी कभी स्वेम मंदिर में प्रसाद लेने नहीं आए इस कारण मेरा हिर्दय अत्यंत दुखी हो रहा है अपने सेट जी से कहना कि कल वे भी मंदिर में प्रसाद ग्रहन करने अवश्य पधारे ऐसा सुनकर नौकर बने भूले बाबा चौक कर घबरा उठे और बोले पुझारी जी सेट जी मेरे द्वारा आपको राशन भेशते हैं आप इससे भगवान जी का भोग लगा लेते हो और स्वेम भी परशाद पा लेते हो फिर सेट जी को बीच में बुलाने की क्या जरूरत है जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दीजिये ना भूला भूला ऐसे कैसे चलने दूँ आपके धर्मात्मा सेट जी इतने दिनों से राशन धेच रहे हैं क्या मैं उन्हें भगवान का परशाद देने का अपना करतव्य भी पूरा न करूँ मैं किसी का उधार खाने वाला नहीं हूँ अपने सेट जी से कह देना यदि कल भूले बाबा का प्रसाद ग्रहन करने ना पधारे तो मैं उनका राशन लेना बंद कर दूँगा नौकर बने भूला बाबा तो अपने भूले भगत की अकड़ देख कर कांप उठे और यह सोच कर मन ही मन हसे कि आज तो लेने वाला ही देने वाले पर धोंस दिखा रहा है लेकिन सरल हिर्दे भक्त के मनो भाव पर रीज कर वे बोले ठीक है पुचारी जी कल सेट जी मंदिर में प्रसाद ग्रहन करने जरूर पधारेंगे दूसरे दिन बड़े सवेरे ही बोले बाबा नौकर के वेश में दूद और बहुत सारी सामंगरी लेकर मन्दिर पहुँच गए बूला चौकते हुए बुला भाई आज इतना सारा राशन किसलिए ले आए नौकर बने भूले बाबा बोले पुजारी जी भूल गए क्या आज आपने सेट जी को प्रसाद के लिए बुलाया है इसलिए आप जिक कर रसोई बनाईए और भूले बाबा को भोग लगाईए हाँ यह तो बता दीजिए कि सेट जी किस समय पधा रहे हैं भूला ने प्रसंद होकर उन्हें सेट जी के आने का समय बता दिया अब भोला भगत की इच्छा पूर्ण करने के लिए बोले बाबा कैलाश पर सेट का रूप धारन करने लगे इधर अपने स्वामी को एक प्यारे छोटे से भगत के हाँ जीमने जाने का समाचार सुनकर ममतामई अनपूर्णामा पारवती भी मलक कैसे पीछे रहती वे भी पती की आग्या लेकर सेटानी का रूप धारन करने में जुट गई बूले बाबा ने अपने गले से मुंडों की माला उतार दी शरीर पर लगी भर्स्म, तमर पर पहना हुआ, बागांबर और बाहों और कानों में पहने सापों के हार भी उतार कर एक तरफ कैलाश परवत पर रख दिये उन्होंने एक मकमल का सुन्दर कुरता धारन कर लिया, अपनी जटाएं सीधी करके गंगा और चंद्रमा को उनमें छुपा लिया और उपर से एक सुन्दर रंग बिरंगी पगड़ी पहन ली सदेव नंगे पैर विच्रण करने वाले शिवजी ने आज अपने पैरों में रेश्मी कड़ाईदार जूतियां धारन कर ले हाथ का तुर्शूल और डमरू भोले बाबा ने नंदी के हाथ में धमा दिये और अपने हाथ में एक सुन्दर छड़ी लेकर पारवती जी के तयार होने की प्रतीक्षा करते हुए कैलाश पर चहल कदमी करने लगे उधर पारवती जी घंटों से साज सवार करने में जुटी हुई थी उन्होंने आज अपने पतिदेव के नगर में बनी सुन्दर बनारसी साड़ी तिकाल कर पहनी जिसका रंग सेठ बने शिवजी के कुर्ते से बिलकुल मिलता जुलता था उन्होंने सोने चांदी हीरे के जगमगाते हुए आभूशन धारण किये पैरों में सुन्दर चपल पहन ली बगल में एक सुन्दर सा पर्ज दबा लिया और भोले बाबा के बार बार आवाज लगाने के बार श्रिंगार कक्षु से बाहर निकल कर आए जब पार्वती जी और शिवजी ने एक दूसरे को सेट सेठानी के रूप में देखा तो वे चकित रह गए और एक दूसरे को निहारते ही रह गए दोनों एक दूसरे को देख देख कर निहाल हुए जा रहे थे इससे पहले उन्होंने कभी एक दूसरे को ऐसे इतने सुन्दर रूप में नहीं देखा था जब भगवान गौरी शंकर सेठानी सेठ का रूप धारण करके कैलाश से अपने भक्त के यहां दावत जीमने चले तो गणेश, कार्तिके, नंदी, रिशीमुनी, देवता और देवांगनाएं भी उन्हें देखकर ठगे से रह गए सेठ बने शिवजी अपने हाथ में ली हुई छड़ी को बहुत ही अदाव से घुमाते हुए प्रित्वी पर टेकते हुए चल रहे थे और उनके पीछे-पीछे मा पार्वती जी अपनी पायलों की चंचन मदुर दुवनी करती हुई एठानी बनी हुई चल रही थी इधर भूला भगत आज सुभह से ही श्रेठ जी के स्वागत में भाती-भाती के पकवान बनाने में जुटा हुआ था अपने भूले भाबा का भूग तो वह चलते-फिरते बना लेता था किन्तु आज उसे कई महिनों से भगवान का भूग लगाने के लिए राशन भेजने वाले सेठ जी को भगवत प्रसाद देना था अतहे आज उसने अपनी सारी पाक कला उसमें छोक दी उसमें सेठ जी द्वारा भेजे हुए चावल दो कर खीर बनाई उसे धीमी आज पर पका कर गाड़ा किया और उसमें सेठ जी के द्वारा भेजी हुई बिविन्ने प्रकार की मेवा जैसे बदाम, केसर, चिलगोजे और किश्मिशादी डालने लगा मिर्च और अध्रक को कूट कर उसमें बाज्रा, देशन और गेहु के आटे में भर भर कर मोटे मोटे मिस्से थिक्कर बनाए रसोई बना कर भूला भगत पुनहे स्नान करने चला गया ताकि स्वच्छ वस्त्र पहन कर भूले बाबा का भोग लगा सके और सेठ जी को उनका प्रसाद दे सके जब भूला भगत स्नान करके लोटा तो देखा सेठ जी प्रसाद ग्रहन करने के लिए स्वेम तो आये ही हैं संग में अपनी सेठानी जी को भी ले आये हैं भूला ने जटपट दोनों से राम राम की और उन्हें आसन दे कर बठाया और बूला मैं अभी भगवान को भोग लगा कराता हूँ फिर आपको प्रसाद परोसूंगा भावना के भूके भूले बाबा से भूक सहन नहीं हो पा रही थी इसलिए वे बुले पुजारी जी भगवान को जल्दी से भोग लगाईए मुझे से भूक सहन नहीं होती भूला भगत बोला सेट जी भूग तो मुझे भी बड़े जोर की लग रही है किन्तु मैं अपनी भूग के कारण भगवान को भूग लगाना नहीं भूलता यदि दुनिया के सारे लोग इसी तरह अपनी भूग के लिए भगवान का भूग लगाना भूल जाएं तो भगवान तो भूग के ही मर जाएंगे सेट जी बने भूले बाबा एक पत्तल उठाते हुए बोले पुजारी जी आप भूग लगाएं इधर मैं पत्तल परोस लेता हूँ मुझे से भूग सहन नहीं हो पा रही है बूला भगत सेठ जी बने भूले बाबा को डाटते हुए बूला सेठ जी भगवान के नाम भगवान के काम में मैं तो जल्दबाजी चलती है और नहीं कंजूसी मैं जब तक भगवान का भोग नहीं लगा लेता आप रसूई के पास मी नहीं भटक सकते चुपचाप इधर बैठ चाहिए और ओम नमश्यवाय का जाप करते रहिए मैं अभी आता हूँ और आपको पेट भर कर भूजन कराता हूँ सेठ बने शिवजी डाट खाकर चुपचाप अपने आसन पर जा बैठे सेठानी बनी पारवती उनकी यह दशा देखकर बड़ी मुश्किल से अपनी हसी रोग पाई लेकिन जैसे ही भूला भगत पत्तल में सामगरी लेकर भगवान को भोग लगाने मंदिर में गया शिवजी पारवती जी को मौन रहने का संकेत करते हुए चुपके चुपके पैर रखते हुए रसोई में पहुँच गए और उन्होंने एक एक व्यंजन उठा कर चखना शुरू कर दिया भूले बाबा तो प्रसाद को चक्ते ही भोचक के रह गए खीर में चीनी की जगे नमक भरा हुआ था और सबजीयों में चीनी भरी हुई थी जैसे ही भूले बाबा ने रोटी का एक ग्रास तोड़ कर मुख में दिया वे मिर्ची के मारे सीसी करने लगे और उल्टे पैर भाग आए और अपने आसन पर आकर बैठ गए मा पारवती अपने स्वामी की यह आलत देख कर खिल खिला कर हस पड़ी इससे पहले कि भूले बाबा पारवती जी के सामने कुछ सफाई दे पाते भूला भगत ओम नमस्शिवाए ओम नमस्शिवाए का जाब करते हुए आ पहुँचा उसने भूग को रसोई के अन्य वेंजनों में मिला कर उसे पवित्र बना डाला और फिर सेट जी के सामने पतल परोस कर हाथ जोड़ कर बोला सेट जी अब आप जी भर कर प्रसाद खाईए बोले बाबा तो अभी अभी भक्त की भक्ती से भी जोरदार उसके हाथ की बनी हुई रसोई चक चुके थे आते उसे जीमने की बात सुनकर उनके पसी ने छूटने लगे कभी वे भूला का तो कभी पारवती मा का मुख देखने लगे बोला को सेट जी की धिल बरदाश नहीं हुई और बोला सेट जी अब क्या हो गया है आपको अभी अभी तो इत्वी उतावली मचा रहे थे आप क्यों नहीं जीमते आप जीमोगे तभी तो माता जी भी प्रसाद घरन करेंगी और फिर मैं भी प्रसाद पापाऊंगा बोला की ललकार सुनकर भूले बाबा ने चुपचाप खीर का कुल्लड उठाया और सारी नमकीन खीर कटागट पी गए कुल्लड खाली होने की देर थी कि भूला ने उसे जट से भर दिया अपने प्रिय भक्त के हातों परोसे हुए भोग में भगवान को आज दुगना स्वाद आने लगा भूला परोस्ता गया और भूले बाबा खाते रहे जगत माता पारवती भक्त और भगवान तोनों के प्रेम को देख देख कर मंत्र मुग्द होती रही जब सारी रसोई समापत हो गई तो भगवान ने एक जोर की डकार ली भूला को होशाया और बूला वा सेट जी वहा मैं भी बावला था जो इतनी थोड़ी सी रसोई बनाई मुझे पता होता कि आपको प्रसाद ग्रहन करने का इतना शोख है तो और भी ज़्यादा रसोई बनाता बोले बावा अपने पेट पर हाथ फेटते हुए सेठानी बनी पारवती जी की और मुस्कुरा कर देखते हुए बोले पुझारी जी मैं इतना रोज कहां खाता हूँ किन्तु आज प्रसाद इतना स्वादिष्ट बना था कि अपने पर वश ही रही रहा और खाता ही चला गया किन्तु तभी बोला भक्त रुवासा होकर बोला सेठ जी यह तो आपने ठीक किया लेकिन माता जी तो भूकी ही रह गए हैं ममता मई पारवती मा से भूला का रुवासा मुख देखा नहीं गया उन्होंने बची हुई खीर की चार बूने अपने कंठ में टपका ली भूले बाबा द्वारा भूग लगाने से प्रसाद में अदबुद आलोक एक स्वाद भर गया था ऐसी सुगंदित और मीठी खीर चक कर जगत जननी आकंठ त्रिप्त हो गई और उनके त्रिप्त होते ही श्रिष्टी का परतेक प्रानी त्रिप्त हो गया भूला भगत बूला सेट जी आपने और माता जी ने प्रसाद ग्रहन कर लिया इससे मुझे अत्यंत संतोश हो रहा है समझ रीजिये कि आप दोनों द्वारा प्रसाद ग्रहन करने से मेरा भी बेट भर गया मेरी तो वैसे भी महिने में दो-दो एक आदशी हो जाती हैं किन्तु मैं भी एक दाना ले ही लेता हूँ जिससे की भूले बाबा के प्रसाद का अनादर ना हो यह कहकर जैसे ही भूला ने खीर के पात्र में लगा चावल का एक दाना उठा कर अपने कंठ में डाला उसकी जनम जन्मांतर की भूख प्यास मिट गई और समस्ते वासनाओं और इच्छाओं की त्रिप्ती हो गई उसके ज्ञान के नेतर खुल गए और उसने देखा कि उसके सम्मुक तरलो की नात भगवान शंकर और जगत जननीमा पारवती आशरवाद की मुद्रा में मुस्कुराते हुए खड़े हैं भोला तोड़ कर उनके चर्णों में लोट गया लोटता गया लोटता गया और उन्ही में समा गया जै भोले बाबा जै माता भारवती इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुचा कर तर्म लाब प्राप्त कर सकें